Hi guys, आज मैं आपको बताऊंगी कि what is oxidation number and how we can find it. So there are sir here sir certain compounds of which we will find the oxidation number. तो इसका oxidation number हमें फाइंड करना है। तो what is oxidation number पहले हमको ये जान लेना चाहिए। तो oxidation number may be defined as a charge which an atom have और appears to have when it is in the combined state. तो जब कोई एलिमेंट compound है वो कंबाइंड स्टेट में होता है तो जो उसके पास चार्ज होता है उसे ही हम उसका Oxidation Number बोलते हैं। ठीक है, तो अभी हम आप फाइंड करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि, कि कैसे होते हैं Oxidation Number. पहले देखो हम यहाँ पर सल्फ़र का हम Oxidation Number फाइंड करेंगे हाइड्रोजन सल्फाइड में। तो हाइड्रोजन सल्फाइड में है तो आपको पता ही होगा कि हाइड्रोजन की कितनी वैलेंसी होती है, फिर चार्ज होता है। तो हाइड्रोजन का जो चार्ज होता है वो पॉजिटिव में वन होता है। ठीक है, तो इसका हम पॉजिटिव वन में तो पहले हम देख लेते हैं इसका चार्ज होता है पॉजिटिव वन, इसका मल्टीप्लाई हम टू से करवाएंगे क्योंकि इसके टू एटम्स हैं। प्लस सल्फ़र का कितना है, हमें सल्फ़र का तो पता नहीं है, तो इसको हमने लेट कर लिया एक्स होता होगा। अब इज़ इक्वल टू ज़ीरो। अब ज़ीरो की इक्वल हम लोगों ने क्यों किया है, क्योंकि कोई भी एलिमेंट जब न्यूट्रल स्टेट में होता है, न्यूट्रल स्टेट में होता है तो उसका जो sum of the oxidation number is equal to zero होता है। तो न्यूट्रल compound का जो sum of oxidation number is equal to zero होता है, इसलिए हमने इसको ज़ीरो किया है। Two plus x is equal to zero, x is equal to minus का टू। तो जो x की जो वैल्यू आई है वो नेगेटिव में टू आई है। तो इसका मतलब है कि oxidation number of sulphur is minus two. Sign का ज़रूर याद रखें। तो जो ऑक्सीडेशन इस नंबर है सल्फर यहाँ का, तो इसका माइनस टू है इस compound में। अब हम आपको सेकंड वाला फाइंड करके दिखाते हैं। तो क्लोरीन, तो क्लोरीन का Oxidation Number पूछ रहा है इस compound में। तो हम क्या करते हैं, हमें क्लोरीन का तो पता नहीं है Oxidation Number, तो हमने इसको लेट कर लिया एक्स। फिर ऑक्सीजन का Oxidation Number, मतलब कि ऑक्सीजन का Oxidation Number मतलब ऑक्सीजन का चार्ज, तो ऑक्सीजन का चार्ज कितना होता है, माइनस का टू। ठीक है, तो हमको ऑक्सीजन का जो हमारा चार्ज कितना होता है, माइनस टू होता है। तो माइनस टू है और इस ऑक्सीजन के कितने एटम है, फोर एटम है। तो माइनस टू जो चार्ज है उसका कितने एटम है, फोर मल्टीप्लाइड बाई फोर। अब इज इक्वल टू, अब इसका जो चा, इस, इस टोटल compound का जो कितना चार्ज है, ये माइनस लगा है, ये माइनस माइनस वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, तो ये जो टू माइनस लगा है ये पूरा टोटल compound का चार्ज है, तो इसको हमने माइनस वन किया। अब x into eight is equal to minus one उधर जाएगा तो माइनस वन प्लस एट हो जाएगा, तो x की जो वैल्यू आ जाएगी वो पॉजिटिव में सेवन आ जाएगी।
ठीक है। तो यहाँ देखिए इसका हमने आपको समझ में आया कि हमने ऑक्सीजन का माइनस टू लिया है और इस टोटल compound का जो चार्ज है वो माइनस वन लिया है क्योंकि इधर माइनस लगा था। अब इसको फाइंड करके देखते हैं। तो नाइट्रोजन का हमें इसमें फाइंड करना है, तो हमें नाइट्रोजन का तो पता नहीं है, तो हमने नाइट्रोजन में एक्स ले लिया, लेकिन नाइट्रोजन के कितने कम एटम है, तो टू एटम है, तो इसलिए इसका मल्टीप्लाई हमने टू से कर दिया। प्लस हाइड्रोजन के की चार्ज कितना होता है, पॉजिटिव वन, तो ये one into four into two, क्योंकि इसके इतने एटम है, ये जो हम लिखे हैं ये हमारा बताता है कितने एटम है। अब प्लस, अब इस टोटल का कितना चार्ज होता है, सल्फेट का टोटल चार्ज होता है वो minus two, sorry minus two के इक्वल होता है, ठीक है, माइनस टू के इक्वल होता है, इसलिए इसको हमने माइनस टू के इक्वल लिखेंगे, तो ये मल्टीप्लाइड बाई टू, अब इज इक्वल टू ज़ीरो करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी टोटल चार्ज नहीं दिया है। अब two x plus four two जा eight minus two is equal to zero, x is equal to x is equal to, ये प्लस का सिक्स आ जाएगा, उधर ले जाएंगे माइनस का six, x is equal to minus six divided by two three, तो एक्स की वैल्यू है माइनस थ्री, जिसका मतलब है कि नाइट्रोजन का Oxidation Number हमारा कितना आ जाएगा, is equal to minus three. तो नाइट्रोजन का Oxidation Number माइनस थ्री आया है, मतलब नाइन, इस, इस compound में नाइट्रोजन की जो वैल्यू है वो माइनस थ्री के इक्वल है, चार्ज है माइनस थ्री के इक्वल है, ठीक है। अब इधर कार्बन को फाइंड करते हैं कि क्या, कार्बन की क्या Oxidation Number है इस compound में, तो हमने लेट कर लिया एक्स होगी Oxidation Number, कितने एटम है टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ऐड कितने हाइड्रोजन के हैं, इसकी वैलेंसी वन होती है पॉजिटिव में, तो वन इंटू सिक्स, अब is equal to zero, two x plus six is equal to zero, x is equal to minus का सिक्स आ जाएगा divided by two, three, x is equal to minus का थ्री। ये oxidation number of carbon is minus three, ठीक है। अब इधर देखते हैं एफ ई वाले में आयरन का, तो आयरन का क्या Oxidation Number है इस compound में, तो हमें नहीं पता है, हमने लेट कर लिया एक्स होगा, ठीक है, तो हमने ये एक्स लिख लिया। अब सी एन का, तो सी एन का Oxidation Number या चार्ज माइनस वन के इक्वल होता है, ठीक है। इसे याद रखिएगा कि जो सी एन का जो चार्ज होता है वो माइनस वन के इक्वल होता है, बट ठीक है, तो जो सी एन का जो टोटल चार्ज होता है वो माइनस वन के इक्वल होता है, या फिर Oxidation Number जो होता है वो माइनस वन के इक्वल होता है। तो यहाँ पर हम एक्स रखेंगे क्योंकि हमें आयरन का पता नहीं है, इसकी जो वैल्यू होती है माइनस वन होती है, इंटू इस सी एन के कितने एटम्स हैं, सिक्स एटम्स हैं, तो इसका मल्टीप्लाई सिक्स, अब इज इक्वल टू इस टोटल compound का हमारा चार्ज कितना है, माइनस फोर के इक्वल है, तो इसको हम माइनस फोर के इक्वल कर देंगे। अगर इधर कुछ नहीं लिखा होता तो हम ज़ीरो के इक्वल कर देते, बट इधर माइनस फोर लिखा है इसलिए नहीं करेंगे।
अब x minus six is equal to minus four, x उधर जाएगा तो minus four plus six, x is equal to two positive sign का हमेशा याद रखें। तो जो oxidation number of F E is positive में टू। तो इस तरीके हमने सारे एलिमेंट्स के Oxidation Number फाइंड किए और आपको बताया। I hope guys you will like my video and subscribe it also.